एक बुड़ा किसान था जिसके पास एक बुड़ा गदा था एक गदा तो एक दिन ये गदा एक खुले पड़े कुए में गिर गया जो सूखा था वो अंदर 30 फीट नीचे गिर पड़ा और दैनी तरीके से बाहर आने के लिए चिल आने लगा लेकिन बाहर आने का कोई रास्ता नहीं था किसान ने जाकर देखा ये बेवकूफ गधा कहीं का कुए में जागी रहे अब इसे बाहर निकालना इस गधे को बाहर निकालने में इतना पैसा खर्च करना पड़ेगा बूड़े बेवकूफ गधे को बाहर निकालना जो वैसे भी किसी खास काम का नहीं है उसने सोचा कि इस गधे को बाहर निकालने का क्या फाइदा वैसे भी एक दो साल में ये मर जाएगा ये कोई काम तो करता नहीं इसके रेटायर्मेंट का समय आ गया है किसी को रेटायर्ट गधे में कोई दिल्चस्पी नहीं होती काम का गधा चलेगा रेटायर्ट गधे में किसी को दिल्चस्पी नहीं है तो उसने अपने दोस्तों और पडोसियों को बुलाया और कहा इस कुए को भर देते हैं क्योंकि वैसे भी कुआ सूखा हुआ है गदा बूडा है इससे ढग देते हैं तो वो सभी फावडा लेकर आए और फावडे भर भर के उनने कुए में मिटी फैंकना शुरू किया डरे हुए गधे ने बाहर आने के लिए वाकई जोर जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया लेकिन उननोंने गड़े को भरना शुरू कर दिया कुछ देर बाद अचानक गधे ने अपना चिल्लाना बंद किया और बहुत अजीब और समझदारी भरा एक काम करना शुरू कर दिया हर बार जब एक फावडा भर मिटी उसकी पीट पर पड़ती तो वो उसे ज़ाड़कर एक कदम उपर चड़कर खड़ा हो जाता तो उन्होंने देखा ये गधा वाकई होश्यार है हर बार एक फावडा मिटी उन्दर जाती एक कदम उपर एक कदम उपर वो बहार आने लगा और फिर वो चड़कर बहार आ गया अब तो सारे जमा लोग उसकी तारीफ करने लगे कितना स्मार्ट गधा है ये वाकई बुद्धिमान गधा है ये कई चीजें कर सकता है फिर किसान ने भी बुड़े किसान ने भी सोचा वाह उसे अचानक गर्व महसूस हुआ बोला मेरे गधे को देखो कितना चतुर गधा है और उसमें गधे को सहलाने की कोशिश की गधा दुरंथ पीछे घुमा और उसके चहरे पर एक लात मारी तो कहाने का संदेश ये है कि कभी अपनी बेवकूफी को ढखने की कोशिश मत कीजे वो वापस आएगी और एक दिन आपको चहरे पर लात मारेगी तो आप मेंसे जो लोग ऐसा करने में बिजी हैं उस सारी बख्वास को चहरे पर लात मारेगी आजी बख्वास से छुटका रपाने का दिन है कल नहीं आजी वो दिन है अगर आप इसे अपने जीने का तरीका बना ले तो आप देखेंगे कि बक्वास की कितनी परते मौजूद है और अगर आप हर दिन ये कहें आज ही वो दिन है और एक परत उतर जाए तो थोड़े ही समय में जब मैं कुछ माहिने बाद वापस आऊँ मुझे चमकते सुन्दर चेहरे दिखने चाहिए एसे नहीं क्या? हाँ हाँ क्या? बेटर? बेटर होगा क्या बेटर होगा कुछ चीज़े हैं जिन्हें आप उनमें छालांग लगा कर ही जान पाएंगे अगर आप अपने चारों और मौजूद इसूर्जा को अपनी सासों से भर लें तो जीवन की बहुतिक प्रक्रिया भी कई माइनों में परिवर्टित हो सकती है हम केवल सांसारिक से रहस्यमाई की ओर तारकिक से जादूई की ओर बढ़ने की बात कर रहे हैं और एक बार जब आप चेतना की ओर बढ़ना शुरू करेंगे तो यह और तेज हो जाएगा आदो करेंगे खाहां आदो करेंगे